Hello friends, welcome back to pc study channel. Friends, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि jharkhand polytechnic का रिज़ल्ट जो है कब आने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि इसका एग्ज़ाम जो है 30 अप्रैल को कंडक्ट करा दिया गया है। तो फाइनली रिज़ल्ट कब आने वाला है हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ में हम लोग बात करेंगे इस बार जो है कितने रैंक वालों को गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है और किस राउंड में मिल सकता है। और ये भी हम बात करेंगे फ्रेंड्स कि टोटल कॉलेज जो है कितना है और टोटल कॉलेज में सीट आपका जो है यहाँ पे कितना है, ठीक है। गवर्नमेंट कॉलेज में टोटल कितना सीट है वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ में बात करेंगे कि जो है एडमिशन का प्रोसेस क्या है, राइट, काउंसलिंग में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, एडमिशन में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, सारी चीज़ें फ्रेंड्स हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। कोई भी चीज़ मिस नहीं होगा, ठीक है ना। सो फ्रेंड्स वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियोस को पूरे अंत तक देखिएगा। बाकी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको और भी अपडेट मिल पाए, राइट। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं रिजल्ट की, क्योंकि आप लोग रिजल्ट का काफ़ी देर से यहाँ पे वेट कर रहे हो। तो फाइनली यदि रिजल्ट की बात करें तो फ्रेंड्स जैसा आप लोगों को पता है कि यहाँ पे 30 अप्रैल को एग्ज़ाम हुआ है, तो देखा जाए तो 20 से 25 दिन लगता है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा लेट भी हो सकता है, तो देखा जाए तो 20 दिन तो यहाँ पे हो चुका है, तो 25 तक या फिर 28, मतलब लास्ट वीक ऑफ मई बोल सकते हैं, ठीक है ना, last week of May, right, last week of May में आप लोगों का रिजल्ट आ सकता है। बाकी कोई भी ऑफिशियल अपडेट आता है फ्रेंड्स तो आपको जो है हम यहाँ पे रिसेंटली अपडेट करेंगे, जैसे ही आता है वैसे ही हम अपडेट करेंगे, ठीक है ना। बाकी फ्रेंड्स अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं जो है सारी चीज़ें फ्रेंड्स बात करेंगे कि कौन-कौन से ट्रेड है jharkhand polytechnic में, ठीक है ना। सो बिल्कुल भी आपको यहाँ पे स्किप नहीं करना, जिससे सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर हो जाए। तो फ्रेंड्स यदि काउंसलिंग में बात करें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, तो मार्कशीट टेंथ का and admit card, caste certificate, passport size photo and counselling letter, और यहाँ पे jharkhand polytechnic का एडमिट कार्ड और jharkhand polytechnic का मार्कशीट नहीं होता है, ठीक है, इसको हटा देते हैं, और यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट, तो ये सारी चीज़ें लगेंगी आपको। और अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जो है एडमिशन के टाइम क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स कॉलेज में ये वेरीफाई हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो, एंड यहाँ पे स्टूडेंट का सिग्नेचर भी है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपका वेरीफाई, वेरीफाई होगा कॉलेज में जब आप एडमिशन के लिए जाओगे, ठीक है ना। और यहाँ पे यदि बात करें, यदि आप अपग्रेड कराते हो, मानो कि आपको फर्स्ट लिस्ट में एडमिशन नहीं लेना है और आप अप-, अपग्रेड करा रहे हो, तो कोई भी आपको फ़ी नहीं देना पड़ेगा एडमिशन फ़ी, अदरवाइज आपको एडमिशन फ़ी देना होगा जब आप एडमिशन लोगे, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं। बाकी अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि सबसे पहले आप बात कर लेते हैं कि ट्रेड जो है बिहार सॉरी यहाँ पे jharkhand polytechnic में कौन-कौन सा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख सकते हो वेरियस ट्रेड है फ्रेंड्स, काफ़ी ट्रेड है। मैं आपको सारे ट्रेड के बारे में बताता हूँ, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, और ऑटोमोबाइल कंप्यूटर साइंस, और यहाँ पे जो है IT electronical and telecommunications, और यहाँ पे जो है सिविल, माइनिंग, केमिकल, और यहाँ पे आईसी इंजीनियरिंग, और भी ट्रेड हैं फ्रेंड्स। मैं आपको अभी दिखाता हूँ, बहुत सारे ट्रेड हैं, आपको जो भी बेस्ट लगे वो आप ले सकते हो। बाकी आप मेरे से भी सजेशन ले सकते हो कि क्या कौन सा ट्रेड अभी के टाइम में बेस्ट रहेगा, ठीक है ना। तो इसी इंजीनियरिंग है, पेट्रोलियम है, एरोनॉटिकल है, बाकी एरो स्पेस है, बायोटेक्नोलॉजी है, एंड जेनेटिक है, प्लास्टिक है, फूड प्रोसेसिंग है, और यहाँ पे एग्रीकल्चर है, डेयरी टेक्नोलॉजी है। बहुत सारे यहाँ पे ट्रेड हैं फ्रेंड्स jharkhand polytechnic में। और यहाँ पे dairy technology and engineering, environmental informations, और यहाँ पे पावर इंजीनियरिंग, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, और यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर, मोटर स्पोर्ट्स, मेटलर्जी, ठीक है ना, और यहाँ पे टेक्सटाइल। तो ये सारे ट्रेड हैं फ्रेंड्स jharkhand polytechnic में, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज। तो यहाँ पे देख सकते हो गवर्नमेंट कॉलेज का लिस्ट है, आप इसको अच्छे से चेकआउट कर लो, ठीक है। और किस कॉलेज में कितना सीट है कौन से ट्रेड के लिए, वो भी हम आपको बताएंगे, ठीक है ना। तो बिल्कुल भी आप लोग स्किप मत करना। ये हो गया, ठीक है ना। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, हर कॉलेज का हम लेके यहाँ पे आए हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जगन्नाथ का देख लो, electrical, civil and mechanical and electrical and electronics. तो इसमें से सब में सिक्सटी सिक्सटी सीट है, टोटल 240 सीट है। एंड जैसे हम यहाँ पे देख लें, ये आपका जो है सिमडेगा में, ठीक है, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक सिमडेगा में, तो यहाँ पे देख सकते हो इसमें भी electrical, civil, mechanical, electrical and electronics sixty sixty seat है, टोटल टू हंड्रेड फोर्टी सीट है, ठीक है ना। इसी तरह यहाँ पे देख सकते हो ये आपका वुमेंस गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज है दुमका का। तो यहाँ पे देखो इसमें इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग और सिविल इंजीनियरिंग है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि सारे कॉलेज में हर एक यहाँ पे ट्रेड होता है, किसी कॉलेज में कोई ट्रेड होता है, कोई ट्रेड नहीं भी होता है, ठीक है ना। ये चीज़ें हैं। बाकी सारा यहाँ पे डिटेल दे दिया है कि किस कॉलेज में कौन सा ट्रेड है और किस कॉलेज में कौन सा ट्रेड है और कितना सीट है उस ट्रेड में और टोटल सीट उस कॉलेज में कितना है, वो भी सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। आप इसको अच्छे से रीड आउट करो और स्क्रीनशॉट आप ले लो, जिससे आप बाद में भी देख सकते हो, ठीक है ना। तो ये रहा, ठीक है, और ये आप देख लो। ओके एंड अब हम लोग बात करेंगे कि इस बार जो है कितना रैंक वालों को कॉलेज मिल सकता है, गवर्नमेंट कॉलेज, ठीक है ना। तो वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। बाकी आपका कैटेगरी क्या है, ठीक है, उस पर भी डिपेंड करता है, आपको कौन सा ट्रेड चाहिए उस पर भी डिपेंड करता है, ठीक है, ये चीज़ें हैं। बाकी ये देख लो आप, ठीक है। एंड ओके, ये है आपका कॉलेज सीट डिटेल, ठीक है ना, किसमें कितना कॉलेज है वो आप यहाँ पे देख लो अच्छे से। एंड uh, Okay, अब हम बात कर लेते हैं कि इस बार जो है कितना यहाँ पे रैंक जा सकता है एक्सपेक्टेड, ठीक है ना। देखो फ्रेंड्स, ये पिछले साल का मैं लेके आया हूँ, ठीक है ना, और हम बता देते हैं आपको अपने अंदाज से। तो यदि आपका रैंक, यदि आपका रैंक पंद्रह हज़ार प्लस है you are rank, तो फर्स्ट लिस्ट में आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पंद्रह हज़ार के आसपास है तो फर्स्ट लिस्ट में आराम से कोई ना कोई ट्रेड आपको मिल जाएगा। और यदि जिसका रैंक यहाँ पे बीस हज़ार है, पच्चीस हज़ार है, तीस हज़ार है, लास्ट चालीस हज़ार तक भी है, ठीक है, तो मानो जिसका you are rank चालीस हज़ार होगा तो कैटेगरी रैंक तो कुछ होगा, जैसे S C, S T, O B C कोई कैटेगरी तो होगा तो वो भी रैंक होगा, तो उस रैंक से, कैटेगरी रैंक से उसको भी, जिसका you are rank चालीस हज़ार है, उसको भी जो है यहाँ पे सेकेंड लिस्ट या फिर थर्ड लिस्ट में आराम से कॉलेज कोई ना कोई मिल जाएगा। तो इतना देखा जाए तो जिसका भी you are rank चालीस हज़ार के आसपास है उसको भी सेकेंड से थर्ड लिस्ट में कोई ना कोई कॉलेज आराम से मिलेगा, और मतलब you are rank से नहीं मिलेगा, कैटेगरी रैंक से मिलेगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं, इसलिए बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। बाकी ये मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ कि ये सेकेंड लिस्ट का है, कितना कटअप गया है, और कैटेगरी पे डिपेंड करता है, ये you are cut you are rank है, ठीक है ना, कैटेगरी रैंक पे भी डिपेंड करता है। ये देख लो तेरह हज़ार छः सौ उनचास, और इसके नीचे भी यदि जाओगे तो पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार, ये मैं सिर्फ एक पार्ट का लेके आया हूँ। इसके नीचे जब इसका जो पीडीएफ नीचे वाला है, ठीक है ना, तो उसमें पंद्रह हज़ार, अट्ठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार, बीस हज़ार तक भी का भी एडमिशन हो गया जिसका you are rank है। बाकी कैटेगरी रैंक तो साथ में होता ही है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं फ्रेंड्स। बाकी जैसे रिजल्ट आता है, अभी तो आया नहीं है, तो मैं लाइव डाउट सेशन रखूँगा, ठीक है, उसमें आप लोग ज्वाइन करो और क्वेश्चंस करो, जो भी आपको डाउट है वहाँ पे आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बाकी काउंसलिंग यहाँ से होता है, आप चाहो तो काउंसलिंग के टाइम आप यहाँ से काउंसलिंग करा सकते हो, बेस्ट काउंसलिंग यहाँ से होगी कम फीस में, राइट। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं न्यू अपडेट के साथ एंड रिजल्ट आता है वहाँ पे मिलते हैं, right. So thank you so much, thank you. And कोई भी चीज़ छूट गया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें, मैं आपको रिप्लाई में जवाब दे दूँगा, right. So thank you so.